अभी आपको पता है दुस्तों कि दिवाली का समय है और दिवाली की समय में बहुत ज़्यादा Bikes खरीदी जाती है Automobile, Vehicle से काफी ज़्यादा आपको पता है Sailing होती है और दुस्तों आपको पता है कि अभी Bikes का जो प्राइस है वितना ज़्यादा हो चुक है KTM Duke 125 के down payment and finance के बारे में finance कराने के लिए कौन-कौन से documents की need होती है सारे चीज़े मैं आपको complete आज की इस video में बताना वालाओ सुमीद करता हूँ दोस्तों ये video आप लोग के लिए बहुत ज़्यदा interesting होने वाली है अगर आप KTM Duke 125 को finance कराना चाहते हैं और भी भाई को finance करा की लेना चाहते हैं तो ये video आप लोग के लिए बहुत ज़्यदा helpful होने वाली है चली दोस्तों आज की इस video को सुरू करते हैं बात करते हैं KTM Duke 125 के finance के बारे में अगर चैनल पे पहली बराएं तो subscribe करना बिल के अगन को on कर लिजेगा ताकि ऐसे ही interesting video के notification में आप तक पहुंसते रह सकें और आप मेरी videos update रह सकें तो चली दोस्तों आज की इस interesting video को सुरू करते हैं बात करते हैं KTM Duke 125 के down payment finance के बारे में सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं finance documents के बारे में कि अगर जब आप बाइक finance कराते हैं तो finance कराने के लिए आपको कौन कौन से documents की need पड़ती है उसके बारे में पहले मैं आप लोग को बताना चाहूंगा देखें finance कराने के लिए सबसे पहले आपको address proof के लिए अधार काट की ज़रूरत पड़ती है उसके बाद अगर आपका खुद का घर है तो आपको electricity बिल देना पड़ेगा और अगर खुद का घर नहीं है तो फिर end agreement देना पड़ेगा उसके बाद दूस्तों आपको बतातों दो से तीन चेक की ज़रूरत पड़ती है तीन चार फोटोस की ज़रूरत पड़ती है अगर आपके पास ITR है ITR मताब income tax return अगर आप फाइल करते हो तो वो अगर चीज होगी आपकी तो आपकी बाइक और भी जल्दी आपके नाम से finance हो जाएगी तो वो आपके पास वो तो और अच्छी बात है 6 month की पास बुक की फोटो कॉपी लगीगी जो भी आपकी income होती है salary आती है whatever जोहां से भी आप earn करते है वो चीज आपको दिखाने पड़ीगी उसके बिना बहुत मुश्किल से finance होगी क्योंकि obviously बात है भाई company को दिखाना पड़ेगा कि हमारी earning है और अगर आपके पस खुट का कुछ business है तो आप भाई company को बढ़ा सकते हो मतलब जो भी finance कर रहे है उस company को कि यह मैं खुट का business करता हूँ तो उससे भी आपकी bike जो finance हो जाती है नॉर्मल इतनी ही document की ज़रुत पड़ती है मतलब यह वैसे ही documents है जो कि हर किसी के जिन्दगी में यूज होते रहते हैं और सब के पास ही documents available रहते हैं मेरे साब से अब चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं बात करते हैं Duke 155 के finance के बारे में दूस्तों Duke 155 का अभी जो एक्सुरूम प्राइज हो है 1,78,000 एक लग 78,000 रुपय के आजपास कि यह बात कर इसके ऑन डूर्ट प्राइज के बारे में दूस्ते पहला आपको clear करना चाहूँगा हरेक स्टेट एंड सिटी में ऑन डूर्ट प्राइज में थोड़ा सा difference होता यह बाइक हमारे रैपुर 36 गण में लगवाग 2,05,000 रुपय के आजपास की ओन डूर्ट प्राइज देखने को मलती है बाकि आप लोगों के सिटेन स्टेट में इस बाइक का क्या ओन डूर्ट प्राइज अगर आपको पता हो तो प्लीस मुझे कमेंट करके ज़रूर बता बतार है हलाकि आप और भी कम कर सकते हो ऐसा नहीं कम नहीं कर सकते लेकिन जितना जादा कम करेंगी उत्ता जादा आपको इंटरस लगेगा इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा तो 75,000 रुपीस हमारा डाउन पेमेंट हो गया ठीक है अब आपको बचा हुआ अमांट कित लग जाएगा अब टोटल अमांट हो गया वल्लाइक 40,001,40,000 रुपए अब हम इसका निकालेंगे रेट ओफ इंटरस देखिए कोई भी कमपनी हमें फाइनेंस करके देरी तो अबिस यह बात है उनका कुछ ना कुछ उसमें बेनिफीट होता है तो उसे हम कहते हैं माले जी अब बात है बात है एक साल में बहाने होते हैं तो आपकी मंतल य माइँ बने की लगवक बाराजार आठायाचो Suk किमालीजी या खो दुछ और को साल के लिए फैनेस कराना चाहते हो दो साल के लिए फैनेस कराने कि लिए सब से Пेहले आपको दो सालका इंट्रस निकानना पड़ेगा ठीक है एक सालका इंट्रस page कित्नुङ हो गया 1,681,800,000 रुपए एक लाग अर्शाड अजार को आप 24 याने की 24 से डिवाइट कर दो क्योंकि दो साल में 24 महीं होते हैं मन्थली या महीं बनेगी लगपक 7700,000 रुपए क्या सपास की मन्थली या महीं बनेगी जो कि आपको पे करनी है कब तक 24 मन तक माली जो दोस्तो के लिए फाइनेंस कर रहे हो तो इससे पहले तीन साल का इंट्रस निकाल देजिए एक साल का इंट्रस से 14,000 रुपए यने की 14,000 14,000 इंटू 3 कर दो 42,000 42,000 रुपए आपका सिर्फ पर सिफ इंट्रस हो जाएगा पताव आप जो एक्ष्टा पे कर दो अब इसमें 1,40,000 में से प्लस कर दो टोटल अमौन कितना हो गया वन लेक 82,000 एक लग 82,000 रुपए एक लग 82,000 को आप 36 अने की 36 से डिवाइड कर दो जो कि 3 साल में 36 महीन हो तक ठीक है दोस्तों तो यह था कि एटेम डूक 45 का कंप्लेट फाइनेंस वीडियो उमिद करते हैं आपको छोटी से इंट्रसिंग वर अच्छे लेगी लाइक करना चैनल पे पहली वेरा तो सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स विरो मैं लवी ओल ज है हिन मने मातरम